सभी दोस्तों का chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों हम करें Haryana Gk की पिछली परीक्षाओं पर आधारित एक हज़ार प्लस क्वेश्चनों का निचोड़। काफ़ी बच्चों की डिमांड पे मैंने ये सीरीज शुरू की है। अरे भाई आज की क्लास आप पहली बार देख रहे हैं ना, तो आपको ये क्लास नहीं देखनी है, आपको पहली क्लास देखनी है, क्योंकि हम चौदह क्लास बना चुके हैं। चौदह क्लासों के अंदर हमने ढाई सौ क्वेश्चन कर लिए हैं और जो क्वेश्चन किए हैं भाई आपके साथ फुल कॉन्सेप्ट के साथ आप देख सकते हैं। आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिया गया और नीचे व्याख्या कितनी बताई गई है। तो आपके लिए ये भाई हरियाणा ग्रुप डी में यहाँ से क्वेश्चन कन्फर्म आएंगे, क्योंकि एनटीए ने आपका ग्रुप डी का एग्जाम लेना है और एनटीए किस बेस के क्वेश्चन पूछती है, पिछली परीक्षाओं के क्वेश्चन पूछती है। आपने सीईटी एग्जाम देखा होगा, तो इसी बेस पे काफ़ी बच्चों की डिमांड पे मैंने ये सीरीज शुरू की है। तो आपके लिए यही ज़रूरी है, आप पहले प्रश्न से ज़रूर देखें, बीच में से मत देखें। अगर आपके पास समय नहीं है तो हमने दो दिन आपके लिए रिजर्व किए हैं, यानी हमने क्या किया है, मंडे और शुक्रवार तक हम रेगुलर वीडियो देते हैं, रेगुलर क्लास आपको देते हैं। सैटरडे संडे को हम क्लास नहीं डालते। दो दिन में आप क्या भाई सभी क्लास देख सकते हैं। अगर आप जो ये हम प्रीमियर पे क्लास लगाते हैं या जो हम क्लास लेकर आते हैं उस समय नहीं देखते तो बाद में भी आप कंप्लीट क्लास देखें। कंप्लीट देखने से ही आपकी Haryana Gk अच्छी होगी, ठीक है ना। Haryana Gk आपके सभी एग्जाम में काम आएगी और ग्रुप डी एग्जाम में तो यहाँ से आप अपना अच्छा स्कोर बना पाएंगे। तो इसी आशा और इस उम्मीद के साथ आज की क्लास का शुभारंभ करें। तो आज की क्लास का पहला प्रश्न है भाई, जबरदस्त क्वेश्चन पूछा है। देखो, हरियाणा में बीज विकास निगम का मुख्यालय बताइए कहाँ पर है। तो हरियाणा के अंदर बीज विकास निगम का मुख्यालय कहाँ पर है? पंचकूला के अंदर है भाई, ठीक है ना। इसकी स्थापना पूछे आपसे उन्नीस सौ चौहत्तर में, और ये किस नाम से वो क्या हुआ है, फेमस हुआ है, तो हरियाणा बीज ब्रांड के नाम से ये बिक्री करता है, इसी नाम से ये फेमस है। लेकिन हमने किसके अकॉर्डिंग चलना है, हमारे एग्जाम के अकॉर्डिंग। एग्जाम क्या है, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो क्वेश्चन पूछे उसके हिसाब से हमें अपनी तैयारी करनी है। तो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी HSSC के द्वारा पूछे गए प्रश्न के अनुसार बात की जाए तो हरियाणा में बीज विकास निगम की स्थापना दो हज़ार ग्यारह में हुई है। नोट कर लीजिए दो हज़ार ग्यारह में, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है दो हज़ार ग्यारह में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, प्राचीन समय में हरियाणा की कौन सी नदी है जो, या सॉरी दोस्तों, प्राचीन समय में हरियाणा किस नदी के किनारे पर स्थित था? पुराने समय की बात है, तो पुराने समय में हरियाणा किस नदी के किनारे पर स्थित था भाई? ये आपका कौन सी नदी पे था? ये सरस्वती नदी के किनारे पर स्थित है, ठीक है ना। प्राचीन समय की बात की जाए तो यहाँ पे कुछ पॉइंट बताया गया है। तो सरस्वती नदी ऋग्वैदिक काल की सबसे महत्वपूर्ण नदी है। कौन से समय की ये सबसे महत्वपूर्ण नदी है? ऋग्वैदिक काल की। अगर बात करें इसका उद्गम यानी ये कहाँ से निकलती है, ये हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले से निकलती है। वर्तमान में बात की जाए तो ये लगभग क्या भाई लुप्त हो चुकी है या लुप्त होने की कगार पे है, क्योंकि क्या है ये बहुत छोटी बरसाती नदी बन के रह गई है फिलहाल, ठीक है, बहुत छोटी बरसाती नदी बन के रह गई है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके लिए, तो भारतीय संविधान जो जो भारतीय संविधान है, तो भारतीय संविधान में वह संशोधन जिसने मतदान आयु घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी। तो कौन सा संविधान संशोधन है भाई जिसमें जो आप वोट डालते हैं, पहले कितनी थी, 21 वर्ष उम्र होती थी, लेकिन अब क्या है 18 वर्ष कर दिए। ये आपका क्या है इकसठवां संविधान संशोधन हुआ है उन्नीस सौ उनासी में। कब हुआ? उन्नीस सौ उनासी में हुआ है। ये भी आप डेट याद करें, इकसठवां संविधान संशोधन। यह आयु लोकसभा और विधानसभा चुनाव से संबंधित है। प्रधानमंत्री राजीव गांधी के कार्यकाल के दौरान ये आयु अठारह वर्ष की गई, ठीक है ना। उस समय प्रधानमंत्री कौन थे जब ये आयु अठारह वर्ष कर दी गई? तो उस समय प्रधानमंत्री थे भाई आपके सबसे युवा प्रधानमंत्री भारत के राजीव गांधी। तो सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन है? राजीव गांधी, ठीक है ना। तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, हरियाणा में सीआईडी के मुखिया निम्नलिखित में से कौन होते हैं, ठीक है ना। तो सीआईडी के मुखिया भाई करंट में देख लेना कौन है, ठीक है ना। करंट का ये क्वेश्चन है, करंट में देखना कौन है, नोट करना क्योंकि करंट का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सीआईडी के मुखिया निम्नलिखित में से कौन है, इसमें बताया गया अशोक मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, हरियाणा का मुख्य राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच दस कहाँ से कहाँ तक जाता है, कहाँ से कहाँ तक जाता है भाई ये बताइए भाई, कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो बताओ भाई ये कहाँ से कहाँ तक जाएगा? दिल्ली से सिरसा, दिल्ली से बठिंडा, रोहतक से हिसार या दिल्ली से जो आपका फजिलिका। तो बताइए कहाँ से कहाँ तक जाता है। इसका जवाब आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं इसका इंतज़ार करूँगा कितने बच्चों को ये क्वेश्चन आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सर छोटू राम जी का जन्म कब हुआ? तो सर छोटू राम का जन्म कब हुआ था भाई? अठारह सौ इक्यासी में, चौबीस नवंबर अठारह सौ इक्यासी को इनका जन्म हुआ। वर्तमान में, ठीक है ना, क्योंकि इनका जन्म क्या हुआ, गढ़ी सांपला के अंदर हुआ। वर्तमान में गढ़ी सांपला का नाम बताना भाई, करंट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनके बचपन का नाम क्या था? रिचपाल। बचपन का नाम रिचपाल, ठीक है ना। जन्म कहाँ पर हुआ? गढ़ी सांपला के अंदर। वर्तमान में नाम बताना भाई क्या रखा गया गढ़ी सांपला का, ठीक है ना। ये हम कई बार कर चुके हैं क्योंकि रहबर आजम के नाम से जाना गया, किसानों के मसीहा के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो भाई थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या बनेगा। तो सर छोटू राम का जो जन्म है चौबीस नवंबर अठारह सौ इक्यासी को हुआ, लेकिन उनका जन्मदिन किस रूप में मनाया जाता है? तो बैसाखी के रूप में मनाया जाता है। बैसाखी के रूप में किसका जन्मदिन मनाया जाता है भाई? किसका जन्मदिन मनाया जाता है? सर छोटू राम का जन्मदिन, किसानों के मसीहा का जन्मदिन तेरह अप्रैल को। तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच तराइन का युद्ध हुआ, सभी जानते हैं। ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे की लड़ाई जो लड़ी गई, किस किस के बीच लड़ी गई? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। तब तराइन कहाँ पर था? तो तराइन कहाँ पर था भाई? हरियाणा के अंदर तराइन। तराइन का वर्तमान में नाम बताना भाई क्या है, ठीक है ना, करनाल का युद्ध कह लीजिए। तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच तराइन की हरियाणा में दो युद्ध हुए, ग्यारह सौ इक्यानवे ग्यारह सौ बानवे में। पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की विजय, दूसरे युद्ध में किसकी किसकी हार हो जाती है? पृथ्वीराज चौहान की हार। यानी पहला युद्ध कौन जीतता है भाई? तो पहला युद्ध बताना भाई कौन जीतेगा, क्योंकि पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की विजय होती है, तो पहला युद्ध युद्ध है जो पृथ्वीराज चौहान जीतता है। दूसरा युद्ध कौन जीतता है? मोहम्मद गोरी, ठीक है ना, क्योंकि दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान हार जाता है। ये भी आप नोट करके रखना, क्योंकि ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता भाई दो सौ उनसठ आ गया ना, दो सौ साठ। तो दो सौ साठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे। चार ऑप्शन दिए गए हैं और क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कौन हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे? देख लो भाई कौन नहीं रहे हरियाणा के राज्यपाल। वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती, सबसे लंबा क्या है कार्यकाल के, जो कार्यकाल रहा था राज्यपाल के रूप में किसका रहा था? वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती का, ये भी राज्यपाल थे। तो बताना भाई जय सुखलाल भी राज्यपाल थे और अर्चन सिंह बराड़ भी राज्यपाल थे। यानी जो आपके माधव सिंह सोलंकी है वो क्या है भाई, हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे हैं, ठीक है। ये आप नोट कर लेना क्योंकि ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। हरियाणा अंत्योदय परिवार उत्थान योजना, ठीक है ना, हरियाणा अंत्योदय परिवार उत्थान योजना 2021 किस महापुरुष की जयंती पर घोषित की गई? इंपोर्टेंट है भाई, गुरु रविदास जी महाराज की जयंती पर यह योजना घोषित की गई थी। अगर बात करें हरियाणा राज्य के जो मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी हैं, उन्होंने 27 फरवरी 2022 को घोषणा की थी। 1 अप्रैल 2022 से मुख्यमंत्री जो अंत्योदय परिवार योजना है, यानी इसका जो पहला चरण शुरू हो गया था, ठीक है। तो पहला चरण कब शुरू हुआ? 1 अप्रैल 2022 को, 27 फरवरी 2022 को इसकी घोषणा की। किसने घोषणा की? माननीय मुख्यमंत्री जी ने। तो मुख्यमंत्री आवास को अब किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, अब मुख्यमंत्री आवास को क्या बोलते हैं भाई? कबीर कुटिया। किसके नाम से जाना जाएगा? कबीर कुटिया के नाम से जाना जाता है। राजीव गांधी, राजीव गांधी जो आपका क्या है, राजीव गांधी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क, ठीक है, यानी Rajiv Gandhi information technology park Chandigarh का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो किसके द्वारा किया गया भाई? तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह, ठीक है ना, डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो हरियाणा में वीर एवं शहीदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है भाई? तो बताना भाई किस तिथि को मनाया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं और जो ऑप्शन दिए गए हैं ना उनमें आपका आंसर नहीं दिया गया। यहाँ से देखो तेईस मार्च, तेईस अप्रैल, तेईस अगस्त हमारा कोई आंसर नहीं इसमें बताया, क्योंकि अप्रयोगित में से कोई हमारा आंसर होगा। तो हरियाणा में वीर एवं शहीदी दिवस है जो आपका तेईस सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है ना। किसकी याद में? राव तुलाराम जी की याद में। अठारह सौ पच्चीस से अठारह सौ तिरसठ का ये जो इनका टाइम पीरियड था, ठीक है। अठारह सौ पच्चीस में किसका जन्म हुआ? राव तुलाराम का। तो सर छोटूराम के बारे में हम जान चुके हैं। दो सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन के बाद आएगा हमारा दो सौ चौंसठ, ठीक है। ये पीडीएफ है भाई, पीडीएफ के थोड़े पेज क्या हो गए क्योंकि आगे पीछे हो गए थे, लेकिन हम एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो क्या हमसे छूटेगा। अगर छूटे भी तो बाद में हम डिस्कस कर लेंगे, ये देखेंगे कौन सा क्वेश्चन हमसे छूटा है, ठीक है। तो आगे हम दो सौ तिरसठ के बाद पहुंचते हैं कहाँ पे, दो सौ चौंसठ पे, दो सौ चौंसठ। तो भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब क्या है हमें यहाँ पर क्या डटे रहने के लिए काफ़ी मोटिवेशन देता है कि आगे आगे हम क्लास आपके लिए लेके आए। तो भाई पेज लगता आगे पीछे हो गए हैं, लेकिन बाद में देख लेंगे, चलो हम डिस्कस कर ही लेते हैं, ठीक है। आगे पीछे तो कुछ नहीं हुआ हमारा, क्या था ये दो सौ चौंसठ, दो सौ तिरसठ, दो सौ तिरसठ के बाद आता है, ठीक है ना। बीच में कुछ क्वेश्चन कट हो रहे हैं वो बाद में करेंगे। तो देखो भाई दो सौ सड़सठ दिखाया गया हरियाणा के क्या विद्युत विनायक आयोग के चेयरमैन कौन है, ये देख लेना भाई, क्योंकि क्या आर के पचनंदा दिखाए गए हैं फिलहाल, लेकिन करंट में देखना कौन है, ठीक है ना, ये आप सर्च करके देखना। तो निम्नलिखित में से हरियाणा का जो डीजीपी है वो नहीं रहा है, तो कौन नहीं रहा भाई हरियाणा का डीजीपी, ये भी देख लेना, ठीक है। तो नेक्स्ट आता भाई देखो जो फीमेल का क्या हुआ था, एसआई का एग्जाम हुआ था दो हज़ार इक्कीस में, ये क्वेश्चन पूछा गया था। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं सभी क्वेश्चन है जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। संजीवनी परियोजना हरियाणा में कब लॉन्च हुई है? तो संजीवनी योजना जो आपके हरियाणा में कब लॉन्च हुई है भाई? चौबीस मई दो हज़ार इक्कीस को आपकी जो संजीवनी योजना है, ठीक है, संजीवनी परियोजना है दो हज़ार इक्कीस को, चौबीस मई दो हज़ार इक्कीस की डेट आप याद करना, यहाँ से क्वेश्चन आपके लिए पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भाई आपके लिए, दो सौ उनहत्तर के बाद आएगा दो सौ अड़सठ, दो सौ उनहत्तर, दो सौ सत्तर। मिल जाए यार, मिल गया। तो देखो भाई, हरियाणा विधानसभा में किस तिथि को प्राइवेट सेक्टर की नौकरी में स्थानीय लोगों को पिचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने के लिए प्रावधान बिल पास हुआ? ये जो आपकी जेजेपी पार्टी है, जेजेपी पार्टी के मुखिया हैं जो दुष्यंत चौटाला, उन्होंने वादा किया था कि हम हरियाणा के युवाओं को निजी क्षेत्र में पिचहत्तर परसेंट आरक्षण देंगे। तो ये जो बिल है भाई आपका विधानसभा में कब पास हुआ, ये डेट पूछिए, ठीक है। तो पाँच नवंबर 2020 को। तो अभी तक तो क्या है हरियाणा के युवाओं को रोजगार नहीं मिला, ये क्या है खोखले वादे हैं क्या। लेकिन हमें एग्जाम के लिए अच्छी तरीके से डेट को याद करना है। क्या पूछ लें, आपका जो ये बिल है कब पास हुआ, पाँच नवंबर 2020 को। तो हरियाणा से संबंध रखने वाले निम्नलिखित में से कौन सी दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की कुलपति है भाई? सॉरी कुलपति पूछा, ठीक है दोस्तों। कुलपति कौन है भाई, करंट में देखना कौन है, कुलपति कौन है ये भी देखना, क्योंकि इसमें दिखाई गई है कर्णम मल्लेश्वरी। तो कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में जानते होंगे आप, दिल्ली सरकार के पूर्व ओलंपिक पदक विजेता भारतीय जो खिलाड़ी है। तो इनका गेम पूछे आपसे भारोत्तोलन, ठीक है। तो ये भारोत्तोलन क्या करती है, खेल खेलती है। तो जो कर्णम मल्लेश्वरी है ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। तो किस गेम में जीता है, भारोत्तोलक गेम में, ठीक है ना। इन्होंने 2000 में सिडनी ओलंपिक में भारोत्तोलन में कांस्य पदक जीता भाई। तो कर्णम मल्लेश्वरी का जन्म पूछे आपसे 1 जून उन्नीस सौ पिचहत्तर को हुआ है। कहाँ पर हुआ है, आंध्र प्रदेश में। नोट करें भाई, इनका जन्म कहाँ पर हुआ है, आंध्र प्रदेश में हुआ है। लेकिन इनकी शादी यमुनानगर में हुई है। शादी कहाँ पर हुई है, यमुनानगर में। जन्म कहाँ पर हुआ, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लो भाई आपका, तो हरियाणा के निम्नलिखित मुख्यमंत्रियों का काल बताना भाई, ठीक है। तो काल बताइए भाई, पहला काल किसका है? तो हरियाणा के जो मुख्यमंत्री है इनका काल देखो, तो पहला आपका बंसीलाल का काल हो गया, ठीक है। फिर दूसरा आपका किसका हो जाएगा बंसीलाल के बाद, तो बी डी गुप्ता यानी बनारसी दास गुप्ता। तो तीसरा काल किसका हो जाएगा, चौधरी देवीलाल, ठीक है ना, हरियाणा के क्या भाई आपके द्वितीय केसरी। फिर नेक्स्ट हो जाएगा हरियाणा की राजनीति की दूरी का काल, ठीक है, यानी चौधरी भजन लाल का काल। तो सीरीज में दिखाए गए हैं भाई बंसीलाल, बना जो बनारसी दास गुप्ता, देवीलाल, भजनलाल, यानी एक दो तीन चार हमारा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कौन सी फिल्म जो अभिनेत्री है हरियाणा की एक प्रसिद्ध क्रिकेटर खिलाड़ी की पुत्र वधु है? कौन है भाई? करीना कपूर, जो क्या है एक फिल्म अभिनेत्री हरियाणा की प्रसिद्ध क्रिकेटर खिलाड़ी की पुत्र वधु भी है। ये भी आपके लिए खास प्रश्न हो जाएगा, ठीक है।
दो सौ तिहत्तर के बाद आ गया दो सौ चौहत्तर, दो सौ अस्सी तक तो करेंगे, ठीक है। दो सौ चौहत्तर देखेंगे, आ जाए यार, ये आ गया। तो हरियाणा में कालेश्वर महादेव मठ निम्न में से किस स्थान पर है भाई? हथिनीकुंड बैराज, ठीक है। हथिनीकुंड बैराज यमुनानगर के अंदर है, ठीक है। हथिनीकुंड बैराज नहीं मिलेगा तो आपको ऑप्शन में यमुनानगर मिलेगा, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यमुनानगर। ये दुनिया के बारह सबसे पुराने मठों में से एक है भाई। कौन सा? कालेश्वर महादेव मठ दुनिया के बारह सबसे पुराने मठों में से प्रमुख मठ है। तो हरियाणा का एक स्थान है भाई लोहगढ़, निम्न में से किस शासक की राजधानी रहा है? तो किसकी राजधानी रहा है भाई? बाबा बंदा सिंह बहादुर की क्या रहा है ये राजधानी रहा है। बाबा बंदा सिंह बहादुर की राजधानी कौन सा स्थान रहा है? तो आप बताएंगे लोहगढ़ नामक स्थान किसकी राजधानी रहा है? बाबा बंदा सिंह बहादुर की राजधानी, सिखों की पहली ये राजधानी थी, ठीक है। वास्तव में सिखों की ये पहली राजधानी थी। और ये जो लोहागढ़ है ये कहाँ पर पड़ता है? यमुनानगर के अंदर पड़ता है भाई, ठीक है। इतना भी आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हरियाणा के किस जिले की सीमा तीन राज्यों से मिलती है? तो हरियाणा का एकमात्र जिला भाई कौन सा है? यमुनानगर है, जिसकी जो सीमा है तीन राज्यों से लगती है। मैं कम्युनिटी के अंदर भी ये क्वेश्चन पोस्ट करता रहता हूं ताकि आप अपडेट रहें ऐसे प्रश्नों पर, ठीक है, क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए तो भी ज़रूरी है और आपके लिए बेसिक ज्ञान भी होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है ना। क्योंकि हमारे आसपास जैसे ये हरियाणा की सीमा कितने राज्यों को छूती है? पांच राज्यों को छूती है। तो क्या है, एकमात्र जिला ऐसा है जिसकी सीमा तीन राज्यों से लगती है, यमुनानगर की। एक तो यूपी से लगेगी, एक कहाँ से लगेगी भाई? हिमाचल प्रदेश से लगेगी, एक आपकी उत्तराखंड से लगेगी। तीन राज्यों से इसकी क्या है भाई सीमा छूती है, ठीक है। ये आपके लिए खास प्रश्न हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दो सौ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन। तो निकल जाए यार, दो सौ सतहत्तर कहाँ गया? तो ये आ गया आपका, हरियाणा में बीरबल का छत्ता किस स्थान पर है भाई? तो बीरबल का छत्ता बताना भाई कहाँ पर है। तो बीरबल का छत्ता जो आपका नारनौल के अंदर है, बीरबल का छत्ता नारनौल महेंद्रगढ़ में बनाया गया है। सम्राट शाहजहां सोलह सौ अट्ठाईस से लेकर सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी के शासनकाल के दौरान नारनौल के दीवान क्या दीवान रहे रायन मुकुंद दास द्वारा निर्मित इस विशाल भवन की चतुराई से योजनाबद्ध और अलंकृत किया गया। हालांकि इसका बाहरी भाग क्या है, नीरस है। यह पांच मंजिला संरचना है भाई। कितनी मंजिला है ये जो छत्ता है? पांच मंजिला है, ठीक है। तो हरियाणा के जो क्या निम्न में से किस जिले में बाबा रामदेव को हर्बल पार्क स्थापित करने की स्वीकृति मिली है कि आप यहाँ पर हर्बल पार्क बना सकते हैं, बाबा रामदेव को बताया गया है। तो कहाँ पर मिली है भैया आपकी? पंचकुला के अंदर, ठीक है। तो हरियाणा सरकार ने पंचकुला जिले के मोरनी नामक स्थान पर ये जो बाबा रामदेव को आदेश दिया कि यहाँ पर आप हर्बल पार्क स्थापित कर सकते हैं, ठीक है भाई। और ये विश्व का सबसे बड़ा हर्बल पार्क होगा, ठीक है। ये संभावना है, देखो बनेगा तब होगा, लेकिन हमने एग्जाम के लिए याद करना है।
नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय का जन्म किस राज्य में हुआ भाई? तेलंगाना में हुआ है, ठीक है, यह भी हम कर चुके हैं, तेलंगाना में हुआ है। यह हरियाणा के अठारहवें राज्यपाल है, ठीक है। हरियाणा के कौन से नंबर के राज्यपाल है? अठारहवें नंबर के राज्यपाल है। तो दोस्तों जल्दी करेंगे यार, ठीक है ना, क्योंकि बैटरी भी लो होने वाली है, लेकिन हमारा क्वेश्चन एक भी ना छूटे ये हमारा प्रयास रहता है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन छूटेगा उसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे भाई। आप बस कंटिन्यू देखें, अगर आप पहले प्रश्न से जुड़े हुए हैं ना तो आपके लिए यहाँ पर फ़ायदा है, बीच में से देखने का कोई फ़ायदा नहीं, मैं आपको डायरेक्ट बोलता हूँ। क्योंकि वित्तीय वर्ष 2017-18 के लिए हरियाणा का बजट किसने पेश किया भाई? कैप्टन अभिमन्यु ने। क्योंकि 2017 और 18 के समय कौन थे भाई हरियाणा के वित्त मंत्री? कैप्टन अभिमन्यु। वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, क्योंकि वित्त मंत्रालय किसके पास है भाई? हमारे मनोहर लाल खट्टर जी के पास है, ठीक है। आज हम कितने क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं? 280। तो पिछले क्वेश्चन भाई आप जरूर डिस्कस करना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, क्योंकि सभी क्वेश्चन आपके लिए तभी महत्वपूर्ण होंगे, तभी आपके लिए काफ़ी यूजफुल होंगे जब आप पहले पर्सन से लास्ट तक जुड़ेंगे। अगर आप बीच में से जुड़ेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो जो साथी नए आए हैं चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर करें। और हमने आपके लिए जो टॉप 1000 प्लस Haryana Gk क्वेश्चन है, इनकी भाई प्ले लिस्ट बनाई हुई है, तो आप प्ले लिस्ट में जाएंगे तो आप पहले वीडियो से लास्ट तक बिल्कुल आराम से देख सकते हैं। और मैंने बता ही दिया आपको, जो ये क्लास हम लेकर आते हैं मंडे और शुक्रवार तक, यानी मंडे और फ्राइडे तक हम ये क्लास लेकर आते हैं। सैटरडे और संडे का रेस्ट होता है, ताकि आप बिल्कुल आराम से जिन्होंने नहीं क्लास को देखा वो देख सकें। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।